नमस्कार फ्रेंड, बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आप सभी का मेरे चैनल MamtaVlogss में। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे। ब्लॉग की शुरुआत हो रही है मेरी दोपहर ढाई से पौने तीन बजे और इतना लेट क्यों हो रहा है? क्योंकि मुझे आज सुबह किसी काम से जाना पड़ गया था और दस बजे जाने के बाद में लौट के मुझे लगभग आने में साढ़े बारह से एक बज गए थे। फिर मेहमान आ गए थे, तो मेहमान जाने के बाद ही यहाँ पर मैं कटिंग कर रही हूँ और कटिंग करने के बाद में उसकी स्टिचिंग करनी है। जैसा कि हम सभी महिलाएं हैं, त्यौहार आ ही रहा है, तो दीपावली हो, होली हो या फिर कोई भी त्यौहार हो, काम का प्रेशर हमारे पास बढ़ जाता है, टाइम उतना ही होता है। तो सेम यही हाल मेरे साथ भी है। सिलाई भी कंप्लीट करनी है, घर की साफ़ सफाई भी करनी है, वीडियो को भी डालना है और जो ज़रूरी काम होते हैं वो भी निकल आते हैं तो उनको भी करना है। आज थी मेरी कोर्ट में डेट, तो वहाँ पर मुझे जाना था, जिस वजह से मैं अपने काम को, इमरजेंसी काम को मुझे छोड़ के जाना पड़ा। और आके काम करना मजबूरी भी है और देखिए ज़रूरत भी है, क्योंकि मजबूरी ये है कि अगर हम काम को कंप्लीट नहीं करेंगे तो फिर आगे हमें काम नहीं मिलेगा और बाकी तो ज़िंदगी जीने के लिए पैसों की ज़रूरत होती है। कोर्ट केस को चलते हुए मेरे लगभग छः से सात साल हो गए हैं, बराबर वहाँ पर मुझे जाना भी होता है, खर्चे भी लगते हैं किसी भी काम को करने के लिए। डेली के जो काम है देखिए वहाँ पर तो खर्चा हमारा लगता ही लगता है, और कोर्ट का केस हो या फिर कोई भी चीज़ हो, सभी में पैसा लगता है। तो पैसे कमाने के लिए काम करना भी ज़रूरी है। और साथ ही साथ देखिए सिलाई एक हमारा ऐसा नहीं रहता है कि सिलाई से सिर्फ हमें पैसा ही मिलता है, सिलाई से हमें एक पहचान मिलती है, एक हमारे ज़िंदगी का वजूद जुड़ता है। मेरी ज़िंदगी का वजूद, मेरी पहचान एक सिलाई ही है और इसीलिए मैं अपने काम को किसी भी हालत में करना पसंद करती हूँ और करती भी हूँ। ये एक हुनर है, एक मेरे जीने का जरिया है और एक में मेरा आत्मसम्मान है। आत्मनिर्भर तो मुझे बनाया ही है सिलाई के काम ने, साथ ही साथ मुझे आत्मसम्मान भी दिया है, जो मैं कभी मेरे अंदर फील नहीं होता था, वो आज मुझे सिलाई के काम से फील होता है। तो चाहे कितना भी ज़रूरी काम हो, कितना भी कुछ भी हो, इस काम को करना मुझे अच्छा लगता है। और अगर आप लोग भी सिलाई करते हैं ना, तो मैं तो यही कहूँगी कि आप मन लगा के अपने काम को कीजिए। जिस तरह से मैं अपने कितनी भी थकी हुई होती हूँ, लेकिन फिर भी सिलाई के काम को करने के बाद में जो मन की संतुष्टि मिलती है ना, वो एक अलग ही लेवल की होती है। और उसके साथ साथ आज मैं यहाँ तक पहुँची हूँ तो एक सिलाई के ज़रिए से, वरना मेरे अपनों ने तो मुझे गिराने में कोई कमी नहीं छोड़ी थी। आज भी मुझे गिराने में कोई कमी नहीं छोड़ते हैं, वो कुछ नहीं कर पाते हैं तो षड्यंत्र ही रच लेते हैं। और ऐसे लोग हम सभी की ज़िंदगी में होते हैं जो कभी हमें आगे बढ़ते नहीं देखना चाहते, कभी हमें सहारा नहीं देते हैं, उल्टा और हमें डीमोटिवेट करते हैं। आप लोगों की ज़िंदगी में अगर कुछ ऐसा होना तो मैं तो आपसे यही कहती हूँ कि अगर लोग जितना हमें गिराने की कोशिश करें ना, उतना आगे बढ़ने की कोशिश कीजिए। अपने काम को मन लगा के कीजिए और एक अपने आप में एक ऐसा स्टैंडर्ड बना दीजिए कि लोग आपको हराने में ना पूरी जी जान लगा दें, लेकिन फिर भी वो कामयाब ना हो पाएँ। यहाँ पर ट्राउज़र की कटिंग करने के बाद में यहाँ पर मैं स्टिच कर रही हूँ कुर्ता, जिसमें आगे और पीछे का गला मैंने बना लिया है और इसके शोल्डर को ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है।
जो कि फिनिशिंग के साथ में, क्योंकि दोनों साइड में इसमें कढ़ाई है और अगर हम इस तरह से नॉर्मली जैसे हम जोड़ देते हैं तो वो सिलाई दिखती है तो वो अच्छी नहीं लगती है। यहाँ पर मैं फिनिशिंग भी देख रही हूँ और देखिए फिटिंग फिटिंग और फिनिशिंग दो ऐसी चीज़ होती है कि अगर हमारी फिटिंग और फिनिशिंग अच्छी है ना तो कस्टमर हमारे पास आते हैं। एक टाइम ये था कि मेरे पास सिलाई बिल्कुल भी नहीं आती थी, मैं तीस तीस चालीस चालीस रुपये में भी फिटिंग भी करती थी, सिलाई भी करती थी, पुराने कपड़े ऑल्टर के लिए आते थे वो भी कर लेती थी। लेकिन आज टाइम ऐसा है कि मुझे खुद के लिए टाइम नहीं मिल पाता है, काम करने के लिए लोगों को मुझे मना करना पड़ता है। रीज़न क्या है, मैं नहीं चाहती हूँ कि मुझे किसी भी कस्टमर को मना करना पड़े, लेकिन मजबूरी मेरी आज ये बन गई है। आप सभी के सपोर्ट से और भगवान के आशीर्वाद से जो लोग मुझे गिराना चाहते थे ना, आज वो कामयाब नहीं हो रहे हैं। इतने ज़्यादा षड्यंत्र रच लिए हैं उन्होंने कि सच में मुझे कभी-कभी सोचती हूँ तो हंसी आती है। ये सब कुछ क्या है, एक मेहनत से है और मुझे कस्टमर को मना करना पड़ता है, मैं अपने काम को नहीं कर पाती हूँ क्योंकि इतना टाइम नहीं मिलता है। वीडियो भी बनाना होता है और साथ ही साथ देखिए अपने लिए भी टाइम चाहिए होता है और सिलाई हम कितना करेंगे, एक दिन में चार से पाँच सूट अगर हम सिल लेते हैं और साथ ही साथ वीडियो का भी है और घर का भी है तो इतना काफ़ी होता है और मेरे जीवन यापन के लिए इतना काफ़ी है। और यही सारी चीज़ें लोगों को हजम नहीं हो रही हैं, लोगों से बर्दाश्त नहीं हो रही हैं, तो वो मुझे गिराने के लिए, मेरे को डीमोटिवेट करने के लिए मेरी बदनामी कर रहे हैं, षड्यंत्र ऐसे ऐसे रच रहे हैं जो शायद मैंने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि ऐसा भी कभी मेरे साथ होगा। लेकिन कहते हैं ना, कभी हमने सबसे सपने में भी नहीं सोचा होता है, उन चीज़ों का हमें सामना करना होता है। मुसीबत ज़रूर आती है हमारे सामने, लेकिन उस मुसीबत से अगर भगवान हमें मुसीबत देता है तो उसका सामना करने की हिम्मत भी देता है। बेशक वो चीज़ें हमें बुरी लगती हैं, कभी-कभी बहुत उन चीज़ों से निराशा भी होती है, लेकिन एक टाइम के बाद में हमें पता लगती है कि वो निराशा अगर हमारे जीवन में नहीं आई होती तो शायद हमें इतनी हिम्मत नहीं होती, हम उन चीज़ों को इतना फेस नहीं कर पाते। यहाँ पर सूट जो है वो मेरा सिल चुका है और इसको सिलने के बाद में इसमें डिज़ाइनिंग भी बनानी है और ये शाम तक मुझे कंप्लीट करके कस्टमर को देना है। तो देखते हैं मैं इसको कंप्लीट कर पाती हूँ या नहीं। तो यहाँ देखिए फाइनली ये कंप्लीट हो चुका है और ये बिल्कुल मेरे ही मेज़रमेंट का था। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फिटिंग के साथ में इसकी फिनिशिंग कैसी है। यहाँ पर जो है ना थोड़ा सा यहाँ पर चेस्ट साइज थोड़ा सा हैवी है कस्टमर का, तो यहाँ पर मैंने वेयर करके दिखाया है क्योंकि मुझे फ़ोटो चाहिए थे, तो मैंने पहले उनसे पूछ लिया था। फाइनल लुक कैसा आया है, ट्राउज़र पे मैंने ये डिज़ाइन बनाई है। अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करके कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये कैसा लगा। तो फाइनली मेरा वीडियो भी बन चुका है, मेरी स्टिचिंग भी कंप्लीट हो चुकी है और अब मुझे लगना है घर के कामों में। तो सिलाई के साथ साथ हमारे घर का काम भी बहुत ज़रूरी होता है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं अंधेरा हो चुका है, यहाँ पर लगभग बज रहे हैं साढ़े पाँच और साढ़े पाँच बजे अब मैं लगी हूँ यहाँ पर सफाई में। तो मैं सबसे पहले kitchen ki safai कर रही हूँ क्योंकि मेरा रूम में ना बहुत सारा सामान ऐसा पड़ा हुआ है जो कि मैं बिल्कुल भी सेट नहीं कर पाई हूँ और सबसे ज़्यादा जो सामान है वो मेरा किचन का है। तो इसलिए मैं सोच रही हूँ कि पहले मैं रूम की सफाई करने से पहले kitchen ki safai कर दूँ। तो यहाँ पर मैंने जो भी एक्स्ट्रा सामान था वो मैंने हटा दिया है और यहाँ लगा रही हूँ मैं पाइप। उसके बाद में यहाँ पर मैं धुलाई करूँगी। धुलाई करने के बाद में जो भी धूल मिट्टी है या कुछ भी है ना वो सब साफ़ हो जाएगा। तो साफ़ करने के बाद में फिर मैं जो सामान रहेगा वो मैं लगाऊंगी। तो अब देखिए जीने की मैंने जो थी वो धुलाई कर दी है और अब आ चुकी हूँ मैं नीचे की साइड में। तो यहाँ पर पाइप को मैंने ले लिया था लंबा करके।
और दिन में इतना टाइम नहीं हो पाता कि मैं सब कुछ कर पाती, तो इसलिए ये जो धुलाई है ना ये शाम के टाइम पे कर रही हूँ, क्योंकि धुलाई के बाद में थोड़ा सा सूखने के लिए भी टाइम चाहिए होता है और धूल और जाला वाला इतना हो जाता है कि कितना भी हम वैसे झाड़ लेना तो वो साफ़ नहीं होता है। इसलिए मैं यहाँ पर सफाई कर रही हूँ। पिछले साल तो मैंने बहुत जल्दी सफाई कर दी थी, लेकिन इस बार मुझे इतना टाइम नहीं हो पा रहा था कि मैं पहले से कर पाती, और अगर मैं और लेट करूँगी तो फिर मुझे टाइम नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर मैं धुलाई कर दे रही हूँ और धुलाई करने के बाद में जो सामान वगैरह रह जाएगा वो फिर मैं मॉर्निंग में करने वाली हूँ, क्योंकि उसको भी साफ़ करना होगा। तो सारी छत की और किचन की और गैस वगैरह की मैंने यहाँ पर साफ़ सफाई कर दी है। अब नीचे की साइड में रह गया है। थक के एकदम हालत ख़राब हो गई है और बिल्कुल भी मन नहीं करता है कि जब सिलाई करने के बाद में उठो और उसके बाद में फिर कुछ काम करना पड़ जाए ना, तो मन नहीं करता है। लेकिन कभी-कभी कुछ चीज़ें होती हैं मन के हिसाब से नहीं होती हैं, हमारी ज़रूरत के हिसाब से होती है। बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमारा मन चाहे या ना चाहे लेकिन फिर भी हमें करनी पड़ती हैं। तो सेम ऐसा ही मेरे साथ है। और आप नीचे देख रहे हैं कि कितनी धूल मिट्टी ऊपर से जो आके वो नीचे हो चुकी है। और अभी मुझे यही लग रहा है कि कहीं ऐसा ना हो मैं धुलाई कर रही हूँ और लाइट चली जाए, क्योंकि अगर लाइट चली गई तो बिल्कुल भी अंधेरा हो जाएगा। तो यहाँ पर ऊपर की धुलाई हो चुकी है और धुलाई होने के बाद में अब मुझे यहाँ पर वॉशरूम है इसकी धुलाई करनी है और जो फ़िल्टर वगैरह है उसकी साफ़ सफाई है, बाल्टी है, डिब्बे हैं, बोतलें वगैरह हैं, वो सब मैं यहाँ पर साफ़ सफाई कर दूँगी। तो एक्स्ट्रा जो लंबा सा पाइप था उसको मैंने यहाँ पर फोल्ड करके ये देखिए रख दे रही हूँ और जो छोटा पाइप है उसको लगा के यहाँ से साफ़ सफाई कर लूँगी। और गेट जो स्टील का है ना, यहीं पे मुझे बर्तन वगैरह धुलने होते हैं, तो गेट जो है ना नीचे से बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है, तो उसकी भी साफ़ सफाई करनी होती है। पिछली बार तो मुझे दीपावली वाले दिन खास करनी पड़ी थी और फिर मुझे शाम को दीपक वगैरह जलाने में बहुत लेट हो गए थे। तो अभी तो दिवाली में अभी चार से पाँच दिन का टाइम है, तो आराम से मैं साफ़ सफाई जो है वो कर ले रही हूँ। बाकी जो रह जाएगा वो मैं ऐसे ही कर लूँगी, क्योंकि अकेले ही सब कुछ करना है, सिलाई का भी काम है और कपड़े भी अभी मुझे कम से कम आठ से दस जोड़ी कपड़े ऐसे हैं जो मुझे देने हैं कस्टमर को। मना करने के बाद बाद भी कस्टमर कपड़े दे गए हैं। अभी हम उनको कितना मना करें, लेकिन जितना भी होता है उतना मना कर देती हूँ, लेकिन फिर भी जो आ जाते हैं तो देखिए उनको तो करना ही होगा। यहाँ पर धूल मिट्टी ऊपर से जितना भी रेता वगैरह धुलाई उलाई करते हैं तो वो हो जाता है। तो यहाँ पर मैं धुलाई कर दे रही हूँ और जो मैट है इसकी साफ़ सफाई करके सब कुछ यहाँ पर छोड़ दूंगी मैं, और फिर ये सूख भी जाएगा तो जो भी कपड़े वगैरह रहेंगे वो मैं इसी तरह से धुल धुला के रख दूंगी कि दिन का जो काम रहेगा ना वो मेरा रात में ख़त्म हो जाएगा और फिर मॉर्निंग में अगर मुझे कुछ करना होगा तो फिर वो आराम से फ्रेश होके मैं उनको कर पाऊँगी। तो यहाँ पर मैट भी बहुत सारा गंदा हो जाता है क्योंकि इस टाइम पे मेरे बाल जो हैं बहुत झड़ रहे हैं, तो मैट में अक्सर मेरे इसमें बाल फंस जाते हैं, जो कि इस तरह से जब मैं ब्रुश से धुलती हूँ ना तो इसमें निकल जाते हैं। क्या आप लोगों के यहाँ भी ऐसे ही होता है कि बाल वगैरह झड़ते हैं और फिर वो इकट्ठे हो जाते हैं और पता नहीं कि मेरी उंगलियाँ पतली हो गई हैं क्या हो गई हैं। जो अंगूठियाँ मैंने पहन रखी थी वो भी मेरी बार बार निकल रही हैं। अभी मैं सोच रही हूँ इनको निकाल के ही रख दूँ, पता नहीं कहीं गिर जाएँ या निकल जाएँ। लेकिन अंगूठियाँ पहनना मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो मैट की तो यहाँ पर मेरी सफाई हो चुकी है और यहाँ पर देखिए इस तरह से वॉशरूम में भी मैं इस तरह से धुलाई कर दे रही हूँ। जो भी धूल मिट्टी रहेगी वो यहाँ पर निकल जाएगी और जाला हम कितना भी साफ़ कर दें लेकिन धूल मिट्टी जो होती है वो हमारी नहीं जाती है। तो मैं इस तरह से यहाँ पर सफाई कर दे रही हूँ और सफाई करने के बाद में इसको भी मैं रात में ही धुल दूँगी। तेज़ाब से मैं एसिड का ही यूज़ करती हूँ, हार्पिक जो है मुझे लेके आना पड़ता। तो यहाँ पर मैंने जो प्लास्टिक की बाल्टियाँ वगैरह होती हैं या फिर मग्गे वगैरह होते हैं ना हमारे, वो बहुत गंदे हो जाते हैं। पानी हमारा यहाँ का बहुत पीला है तो मैं तो एसिड ले लेती हूँ और उसी से फिर उसको साफ़ कर देती हूँ। तो यहाँ पर मुझे थोड़ा सा डाल के रखना पड़ता है, तो थोड़ी देर के बाद में वो खुद ब खुद ही साफ़ हो जाती है। फिर हल्का सा ब्रश डालो, लगाओ और फिर वो साफ़ हो जाती है। तो मैं ऐसा ही कर रही हूँ। और फिर जब भी मैं एसिड डालती हूँ ना तो मुझे बहुत तेज़ इसमें धसका आता है, मतलब मुझे सूट नहीं करता है, लेकिन मजबूरी पड़ जाती है कि साफ़ सफाई अगर करनी है तो देखिए यूज़ तो करना ही पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं इस तरह से मैंने यहाँ पर धुलाई कर दी है और धुलाई करने के बाद में जो भी मेरी चप्पल वगैरह है और कहीं इतनी जगह नहीं है तो यहीं पे मैंने एक तख्ता लगा लिया है, उसी पे ही मैं चप्पल हैं जो जूते वगैरह होते हैं बाहर आने जाने वाले, वो मैं इसी तरह से रख देती हूँ। गेट की भी लगे हाथों मैं यहाँ पर धुलाई कर दे रही हूँ, तो धूल मिट्टी यहाँ पर चली जाएगी सारी और बाद में सिर्फ मुझे हल्के हाथ से, मतलब हल्के कपड़े से इसको पोंछना रहेगा, तो वो मैं बाद में पोंछ लूँगी। और अभी मुझे यहाँ पर फ़िल्टर जो है उसकी सफाई करनी है। ये देखिए बर्तन वगैरह मैंने यहाँ पर धुल के रखे थे, वो भी यहाँ पर रह गए हैं। वैसे तो सारे बर्तन जो हैं वो मैं अभी लगाऊंगी क्योंकि मैंने अभी सफाई नहीं की है, तो वो मैं बाद में लगाऊंगी। सब धुल के रख दिए हैं मैंने बर्तन वगैरह और अभी जो थोड़े बर्तन रह गए हैं वो मैं अब यहाँ पर धुलने वाली हूँ। आप लोगों के यहाँ सफाई हुई है तो आप लोगों को पता ही होगा और नहीं हुई है तो भी आप लोगों को पता होगा कि घर में कितने सारे काम ऐसे हो जाते हैं जो हमें करने पड़ते हैं और अकेले अगर करने पड़ते हैं ना तो और ज़्यादा हालत ख़राब हो जाती है। तो चलिए मैं यहाँ पर इसकी सफाई कर ले रही हूँ। थोड़ी सफाई हमारी हो चुकी है इसकी और बाकी जो रह गई है वो मैं धीरे-धीरे इसी तरह से करने वाली हूँ। यहाँ मैंने पाइप लगाया तो यहाँ पर उंगली में मेरे जो पाइप की नोक थी ना वो लग गई है और इस तरह से जब लग जाती है ना, छोटी-छोटी जब वो लगती है खरोच तो वो बहुत दर्द करती है। फिल्टर काला हो रहा है। पिछले साल की दीपावली मेरी बिल्कुल भी अच्छी नहीं थी, मन तो मेरा इस बार भी नहीं कर रहा था और होली का त्यौहार भी मैंने बिल्कुल भी मन से नहीं खेला था। आपके साथ में शेयर ही किया था कि मैं केवल सिलाई सिलाई में लगी रही थी, पर इस बार मैंने सोचा कि देखिए किसी के जाने से ना ज़िंदगी रुकती है और ना किसी के आने से कुछ होता है और जीना है हमें तो हंस के ही जीना पड़ेगा, अगर हम रोएंगे भी तो कोई किसी को फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। यही बात सोच के मैं अब यहाँ पर सफाई जो है कर ले रही हूँ पहले से ही। वैसे अंदर से बिल्कुल भी मन नहीं था मेरा कुछ भी करने का, लेकिन कहते हैं ना अगर हम जितना रोएंगे उतना ज़्यादा हमें दुख लगेगा और जितना ज़्यादा हम उस चीज़ को फील करेंगे उतना ज़्यादा हम डिप्रेशन में जाएंगे। डिप्रेशन में जाने से किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, नुकसान हमारा ही होने वाला है। तो उससे अच्छा यह है कि हम खुश रहें और सच्चाई को हम फेस करें, उसको अपना लें। मुझे इस सच्चाई को फेस करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगा है, अभी जाके उस चीज़ को मैंने एक्सेप्ट किया है और एक्सेप्ट करने करने में भी कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो मुझे अभी भी दिक्कत हो रही है एक्सेप्ट करने में, लेकिन फिर भी।
जब तक एक्सेप्ट नहीं करूँगी मुझे ऐसे ही दुख रहेगा, ऐसे ही दर्द रहेगा और ये मेरी सबसे बड़ी हार होगी। तो मैं हारना बिल्कुल भी नहीं चाहती और ना मैंने हारना सीखा है। अगर मेरी गलती नहीं है तो मैं बिल्कुल भी नहीं हार मानती हूँ और उस चीज़ से लड़ती हूँ। यही एक कारण है कि मैं हर एक चीज़ को कितना भी ज़्यादा परेशान हो जाऊँ, कितना भी कुछ भी हो जाए, उन चीज़ों से लड़ती हूँ, उन चीज़ों का सामना करती हूँ। थोड़ा सा दिक्कत होती है मुझे, थोड़ी सी डिप्रेशन में जाती हूँ मैं, लेकिन फिर कहते हैं ना कि जब अगर हम सोच लेते हैं किसी भी चीज़ को करने के लिए और किसी भी चीज़ से हमें जब ज़्यादा दुख होता है और दूसरा सामने वाला जो होता है हमें उसी कंडीशन में देख के खुश होता है, तो हमें उन चीज़ों से बाहर निकलना ज़रूरी होता है। तो मेरे लिए इन चीज़ों से बाहर निकलना बहुत ज़रूरी है और ये चीज़ कोई एक दिन की नहीं है, एक दिन की नहीं है, एक हफ्ते की नहीं है, एक महीने की नहीं है, सालों हो चुके हैं। और जब सालों किसी चीज़ के लिए हो जाते हैं तो बेहतर यही होता है हम उस चीज़ को एक्सेप्ट कर लेना ज़रूरी है। तो यहाँ मैंने उन्हीं चीज़ों को एक्सेप्ट कर लिया है और हर एक चीज़ को मैं खुशी खुशी से जीना चाहती हूँ, खुशी से उस चीज़ को एक्सेप्ट करके अपने आप में ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहती हूँ। और इस सब में आप लोग मेरे साथ हैं, मेरे लिए ये खुशी काफ़ी अच्छी है। कभी भी मुझे कुछ भी फील होता है मैं आप लोगों के साथ में शेयर करती हूँ। आज मैं इतना सारा काम कर रही हूँ, इतना सब कुछ कर रही हूँ, पर कुछ साल पहले ऐसा कुछ नहीं था। बिल्कुल भी मुझे कुछ अच्छा नहीं लगता था, बिल्कुल भी कोई त्यौहार नहीं मनाती थी मैं, कुछ भी नहीं मनाती थी। जब मैं वीडियो नहीं डालती थी तो उस टाइम पे कुछ भी नहीं करती थी। दो साल ऐसे हुए थे सिर्फ मैंने एक दिया जला के, कहते हैं कि देखिए दिया तो जलाना पड़ता है, तो मैंने केवल एक दिया जलाया था और सिर्फ लक्ष्मी पूजन किया था। लेकिन अभी मैं ऐसा नहीं करना चाहती हूँ। अभी मैं हर एक काम को जो भी कायदे से जैसे भी होते हैं उसको खुशी खुशी करना चाहती हूँ। यहाँ पर मेरे फ़िल्टर की सफाई हो चुकी है, बर्तन वगैरह थे वो सब साफ़ हो चुके हैं, कपड़े थे मैंने कल नहीं धुले थे और आज जो सुबह मैंने सूट डाला हुआ था ये मैंने सफाई की वजह से चेंज कर लिया था, तो वो सारे कपड़े भी यहाँ पर मैं धुल दे रही हूँ। वैसे तो मशीन लगाने हैं लेकिन मशीन में फिर पर्दे वगैरह या चादर वगैरह होंगे, मैं मशीन तब लगाऊंगी। तो अभी ये कपड़े ज़्यादा गंदे नहीं हैं तो मैं इनको इसी तरह से साबुन से लगा के धुल दे रही हूँ। और बर्तन वगैरह हैं ये भी मैं हटा दे रही हूँ यहाँ पर, फिर मैं नहाऊँगी। तो दीपावली मेरी कैसी रहती है ये जानने के लिए आपको वीडियो को कंटिन्यू देखना होगा। और आप लोगों के कोई सवाल हो या सुझाव हो या आपकी ज़िंदगी में भी, देखिए हर किसी की ज़िंदगी में परेशानियाँ चलती हैं, डिप्रेशन चलते रहते हैं, लेकिन उस डिप्रेशन से निकलना सबसे बड़ी हमारी जीत होती है। अगर हम उसी चीज़ में लगे रहेंगे, उसी को सोचते रहेंगे तो हम कभी खुश नहीं रह सकते। और ज़िंदगी जीने के लिए खुशी बहुत ज़रूरी है। पैसा कीमत होती है, पैसे की ज़रूरत होती है ज़िंदगी जीने के लिए, लेकिन पैसे से कहीं ज़्यादा ज़िंदगी जीने के लिए होती है खुशी की। हमारे मन की खुशी, तसल्ली, या फिर जिन चीज़ों से हमें दुख होता है बार बार हम उन चीज़ों को उसी में घुसे रहेंगे या फिर उसी को इग्नोर नहीं करेंगे या फिर उन चीज़ों से निकलेंगे नहीं ना, तो हम कभी खुशी क्या ज़िंदगी जी नहीं पाएंगे। घुट घुट के ज़िंदगी क्या होती है मैंने बहुत सालों देखी है। यहाँ पर सारे काम फिनिश करने के बाद में आ चुकी हूँ मैं नहाने, मतलब नहा के, और अब टाइम बहुत हो गया है। यहाँ पर जैसे ही आ गई कॉल, कमरे में आप देख सकते हैं कैसे कपड़े पड़े हुए हैं, ये भी मुझे तय करने हैं, फोल्ड करने हैं।
और अब मैं थोड़ी देर बैठूंगी, चाय पीऊँगी और चाय पीने के बाद में मन करेगा तो मैं यहाँ पर सफाई करूँगी और नहीं मन करेगा तो फिर मैं मॉर्निंग में सफाई करूँगी, क्योंकि सफाई भी बहुत ज़्यादा है, पर्दे वगैरह भी मुझे धुलने हैं और सामान वगैरह भी लगाना है। तो यहाँ पर अब है मॉर्निंग, दूसरे दिन का टाइम, यहाँ पर बज चुके हैं नौ से साढ़े नौ। और यहाँ पर देखिए किचन में जो बर्तन थे ना, डिब्बे वगैरह थे, वो रह गए थे। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि डिब्बे वगैरह हटा के मैंने धुलाई की थी, तो धुलाई वगैरह मेरी हो चुकी है। और धुलाई होने के बाद में अब जो डिब्बे वगैरह रह गए थे या फिर स्टैंड वगैरह था, उसको मैंने यहाँ निकाल लिया है। सबको धुल के यहाँ पर रख दूँगी और फिर सिर्फ रह जाएगा मेरा यहाँ पर उसको सेट करना, उसको लगाना। तो काम हमारा एक दिन में सोचते हैं हम ख़त्म कर लेंगे, लेकिन एक दिन में नहीं ख़त्म हो पाता है। जैसे ज़िंदगी हमारी एक दिन में ख़त्म नहीं होती है ना, वैसे ही हमारा काम एक दिन में नहीं ख़त्म होता है। बस उसको मैनेज करना हमें कैसे है, जब हम उस चीज़ को मैनेज अच्छे से कर लेते हैं ना तो सब काम अच्छे से कर लेंगे। तो मैंने धुलाई वगैरह कर ली थी और धुलाई वगैरह करने के बाद में फिर मैं अब यहाँ पर इसकी साफ़ सफाई कर ले रही हूँ। जब ये साफ़ सफाई होके रख जाएंगे, फिर ये सूख जाएंगे, तो फिर सिर्फ मुझे इसको लगाना रह जाएगा और फिर डेकोरेशन रह जाएगी। तो मेरी किचन जो है ना फाइनली साफ़ हो जाएगी और किचन के बाद में फिर मेरा रूम रह जाएगा। तो रूम का जितना भी सामान था, आधे से ज़्यादा तो मेरा किचन का भरा हुआ था, ये सब कुछ मैंने साफ़ कर दिया है। और आप लोगों को पता ही होगा, हम औरतों की ज़िंदगी जो होती है वो किचन से ही शुरू होती है और किचन पे ही ख़त्म हो जाती है। मेरा काम इसलिए थोड़ा सा रह जाता है क्योंकि अभी मैं खाना प्रॉपर तरीके से नहीं बना रही हूँ, लेकिन अब मैंने सोचा है कि दिवाली के बाद में मैं खाना बनाना शुरू करूँगी, क्योंकि बहुत टाइम ऐसा हो चुका है। जब से नंदिनी गई है तब से मैंने खाना बनाना बिल्कुल छोड़ ही दिया है। बिल्कुल इमरजेंसी जब होती है तभी मैं बनाती हूँ। यहाँ पर आटे, दाल, चावल और चीनी के जितने भी डिब्बे वगैरह थे या जो भी कंटेनर थे वो सब कुछ मैं इसी तरह से साफ़ कर ले रही हूँ। और ज़्यादातर ये होली दीपावली पे ही मेरे साफ़ होते हो पाते हैं। रक्षाबंधन पे किए थे लास्ट टाइम मैंने, और अभी इनको सबको साफ़ करके रख दे रही हूँ। धूप में सूख जाएंगे, फिर इनमें सामान जो वगैरह है वो भी स्टोर करके रखना है। जैसे कि स्टोर जो ग्रॉसरी का सामान मैंने आपके साथ में शेयर किया था वो मैंने लगाया नहीं है, इसीलिए नहीं लगाया क्योंकि जो कंटेनर है ये सब साफ़ नहीं हो पाए थे और जब साफ़ होंगे तभी उनको लगाऊंगी। तो यहाँ सब साफ़ हो जाएंगे फिर मैं इसको आराम से लगाऊंगी। पर्दे वगैरह हैं वो भी सब लगाने हैं, धुलने हैं, तो काम बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और एक साथ हम सोचेंगे तो नहीं हो पाएगा, तो इसलिए इस चीज़ को मैं दूसरे दिन कर रही हूँ। यहाँ देखिए सारे डिब्बे वगैरह मेरे साफ़ हो चुके हैं, यहाँ पर मैंने रख दिए हैं। नीचे आप किचन देख सकते हैं बिल्कुल साफ़ है। अब जो डिब्बे वगैरह थे वो मैं यहाँ पर लगाऊंगी। उससे पहले यहाँ पर मैंने जो किचन के मसाले वगैरह के, चीनी चाय पत्ती के डिब्बे होते हैं ना, ये मैं इस पर रख देती हूँ। अब इस पर मेरा हाथ नहीं पहुँच रहा है तो यहाँ पर मैं सिलेंडर पे खड़े होके तब इसकी सफाई करूँगी, क्योंकि जब खाना बनाते हैं ना तो धूल मिट्टी यहाँ आ जाती है और पंखा वगैरह भी यहाँ पे है। तो बाकी तो मैंने सफाई कर दी थी, लेकिन इस पर थोड़ा चिकनाई की वजह से गंदा ज़्यादा हो रहा था, तो यहाँ पर मैं इस तरह से इसको साफ़ कर ले रही हूँ। इस पर फिर मैं डिब्बे वगैरह जो है वो लगा लूँगी और सारा लगाने के बाद में आपको मैं दिखाऊँगी। और पूरा दिन मेरा दो दिन लगभग ऐसे ही निकल गए। कब टाइम चला जाता है हमें पता नहीं लगता है, कितना सारा काम हो जाता है हमें खुद नहीं पता होता है कि हम सोचते हैं कि इस काम को एक घंटे में कर लेंगे, लेकिन एक घंटे में नहीं हो पाता है। तो मैं शाम के साढ़े पाँच बजे से लगी थी और दूसरे दिन के यहाँ पर लगभग ग्यारह से बारह बज चुके हैं, क्योंकि सुबह मैं थोड़ा सा लेट उठी थी सो के और आज मैंने सिलाई जो है वो नहीं की है, यानी कि आज मैंने शॉप भी नहीं खोली है, क्योंकि अगर मैं शॉप खोली थी बार बार कस्टमर आते तो फिर मुझे जाना पड़ता और फिर वो जो काम है ना हमारा पंद्रह मिनट का बीस मिनट का वो हमारा फिर और लेट हो जाता है। तो आज मैंने शॉप नहीं खोली है। यहाँ पे इसकी सफाई कर ले रही हूँ, गैस वगैरह की सफाई जो है वो भी मैं दोबारा से कर लूँगी साफ़ सफाई। अब यहाँ पर सिलेंडर है ये लगा ले रही हूँ और उसके बाद में यहाँ पर जो भी कवर वगैरह है ये सारा मैं सेट कर लूँगी और सेट करने के बाद में फिर आपको दिखाती हूँ। सामान को हटाना बहुत आसान होता है, फटाफट से हटाओ और इधर से उधर कर दो, लेकिन इसको लगाने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। धुलाई मैंने इसीलिए पहले कर दी थी कि सफाई करने के बाद में यहाँ पर जो गीला रहता है वो ना रहे और एकदम से सूखा हो जाए, क्योंकि यहाँ पर फ़र्श जो है वो नहीं है, प्लास्टर नहीं है, तो जो रेता होता है ना वो बहुत गिरता है। तो यहाँ पर मैंने सिलेंडर है ये रख दिए हैं और इसके ऊपर तख्ता लगा के जो भी कंटेनर है मेरे आटे के और चावल के या फिर छोटे छोटे जो डिब्बे हैं वो मैं यहाँ लगा लूँगी। और ये जो तार आप देख रहे हो ये ऊपर वॉशिंग मशीन लगा रखी है मैंने, ये वहाँ का है। तो इसी तरह से छोटे छोटे चीज़ों को सेट करने में टाइम बहुत लग जाता है। देखिए ये लगा दिया है, वीडियो बहुत लंबी हो रही थी, तख्ता लगा के ये सब सेट कर दिया है। यहाँ पर मेरा स्टैंड आ चुका है, गैस वगैरह मैंने साफ़ कर दिए है। यहाँ पर डिब्बे जो थे धुले हुए जो वो मैंने यहाँ लगा दिए हैं। बाकी के बर्तन मैंने धुल के नीचे रखे थे तो अब मैं इनको लेके आई हूँ, इसको लगा दे रही हूँ। और जल्दी जल्दी में जब भी मुझे चाय बनानी होती है तो मैं इलेक्ट्रिक केटल में बना लेती हूँ, ऊपर आने की टेंशन नहीं रहती है। लेकिन अभी सब कुछ जो अरेंजमेंट है ना वो मैं ऊपर ही रखूँगी, क्योंकि नीचे बहुत सारा सामान कमरे में फैल जाता है। अवन है, अवन को भी मैं ऊपर ही लगा लूँगी, जिससे कि नीचे की जगह है वो भी खाली हो जाएगी और मेरा किचन जो है ना बिल्कुल साफ़ हो जाएगा, क्लीन हो जाएगा। अभी यहाँ पर मुझे दो काम और करने होंगे, वो धीरे धीरे जैसे मुझे टाइम हो पाता है, सिलाई से टाइम मिलेगा वैसे करूँगी और दीपावली तक शायद कंप्लीट कर लूँगी। तो दीपावली तक इसका लुक क्या होने वाला है वो मैं आपको दिखाऊंगी। अभी के लिए तो जितना जैसा हो पा रहा है वो मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ। छोटे छोटे बर्तन हैं वो यहाँ लगा दे रही हूँ, बड़े बर्तन यहाँ पर नहीं लगाऊंगी क्योंकि इतनी जगह नहीं है। तो इसके लिए मुझे एक कवर बनाना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ धूल मिट्टी बहुत आती है, खिड़की से भी आती है और ऊपर जीने का जो गेट है वहाँ से भी आती है, तो इसलिए मुझे यहाँ पर दिक्कत हो रही थी। पहले किचन मेरा नीचे जो गैलरी है ना यहाँ पे था, अब वहाँ निकलने में बहुत दिक्कत होती थी, तो फिर मैंने जाके ऊपर के इसको सेट करा है। तो अभी के लिए मेरी किचन यहाँ पर सही है और फाइनल आपको दिखाऊंगी कि कैसा है। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। और आप लोगों की सफाई हो गई है नहीं हो गई है, छोटे से किचन आपका है या फिर बहुत सारा बड़ा है। मेरा किचन नहीं है, छोटी सी जो हमारी जीने के बीच में जो स्लिप पड़ा होता है ना, मैंने अपना किचन वहीं पे सेट कर रखा है क्योंकि इतनी जगह नहीं है। तो जितना भी है उतना मैंने यहाँ पर सेट कर रखा है। ऊपर कमरा नहीं है तो अगर ऊपर कमरा बन जाता तो फिर मैं ऊपर सेट कर लेती, लेकिन अभी के लिए जितनी जगह है मैं उतने में ही अरेंज कर रही हूँ। जैसा भी है जो भी है आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट में ज़रूर बताना कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा। कुछ भी इसमें गलती हो या फिर कोई आपका सवाल या सुझाव हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। सारा कुछ लगाने के बाद में इसका फाइनल लुक आपको दिखाऊंगी कि ये कैसा बनके, मतलब सारा कुछ कैसा तैयार हुआ है, ये कितनी सफाई हो चुकी है, कितना सामान इसमें लग चुका है। छोटे-छोटे बर्तन हैं, ग्लास हैं, कप है, कटोरियाँ हैं, सब कुछ मैंने ऐसे सेट कर दिया है। ये देखिए कुकर वगैरह भी यहाँ आ चुका है, कंटेनर सब कुछ यहाँ आ चुके हैं और बाकी घी तेल के, चीनी चाय पत्ती के डिब्बे लगा दिए हैं। ये है देखिए बैटरा और इन्वर्टर जो कि गंदा हो रहा है, तो अब मैं इसकी सफाई कर ले रही हूँ क्योंकि इसको मैं सोच रही थी पहले नीचे लगा, नीचे रख लूँ क्योंकि बार-बार फिर मुझे ऊपर चढ़ के आना पड़ता है, लेकिन नीचे भी इतनी जगह नहीं है और अगर मैं इसको नीचे लगाऊंगी तो फिर मुझे तार लंबा करना पड़ेगा सोलर के, और तार लंबे करने के लिए फिर मैं तार मुझे और इसमें जॉइंट लगाना पड़ेगा। तो पहले मैं इसकी सफाई कर ले रही हूँ। और वैसे तो यहाँ पर धुलाई कर दी थी, लेकिन धुलाई करने के बाद में भी कितना यहाँ पर रेता और किस-किस हो चुकी है, तो पहले मैं इसको कपड़े से पोंछ ले रही हूँ और कपड़े से पोंछने के बाद में फिर यहाँ पर मैं पोछा लगा लूँगी। और नीचे रह गया है अवन, तो अवन को भी मैं यहाँ पर सेट करूँगी। तो काम कितने हो जाते हैं, बैटरा नीचे लेके जाना मेरे बस की नहीं है अकेले, और इसलिए मैं यहीं पे इसको सेट करूँगी थोड़ा सा आगे बढ़ा के। इतने सारे तार हो रहे हैं, इतने सारे सब कुछ हैं, एक डिस्क का है, एक नीचे से ऊपर बोर्ड का आया हुआ है, दो इसमें इन्वर्टर के हैं, दो लाइट के हैं, एक बल्ब का है ये देखिए, और दो हमारे सोलर पैनल के। इतने सारे तार यहाँ पर आ चुके हैं। और कभी भी अगर लाइट ख़राब होती है ना, किसी भी लाइट वालों को अगर मैं बुलाती हूँ तो वो सीधे यही बोलते हैं आपने तो यहाँ पर पूरा पावर हाउस बना रखा है। लेकिन क्या करें, ज़रूरत जैसी होती है वैसे ही उसमें कुछ ना कुछ हमें करना होता है। तो ये देखिए बैटरी को मैं इस तरह से आगे की तरफ खींच ले रही हूँ और यहाँ पर फिर लगाऊंगी मैं पोछा। हल्का सा भी अगर ये डिसबैलेंस हुआ ना तो यहाँ पर मेरा पैर बिल्कुल टूट ही जाएगा, तो बहुत ध्यान से और हटाते हुए मैं इसको इस तरह से सफाई कर ले रही हूँ। और ईंटें रखी हुई हैं, ईंटों के ऊपर ही ये रखा था, तो अब मैं यहाँ पर इस पर पोछा लगा ले रही हूँ। और पोछा लगाने के बाद में फिर मैं यहाँ पर सफाई करूँगी, फिर इसको सेट करूँगी। तो कुल मिला के इतनी सी बीच में मैंने पूरा अपना स्टोर भी बना लिया है, किचन भी बना लिया है और अपना पावर हाउस भी बना लिया है और अपना सब कुछ सामान मैंने इतने में सेट कर दिया है। अगर मैं यहाँ की सफाई पहले से नहीं करती तो इतना सारा सामान नीचे हटाने बचाने में बहुत दिक्कत हो जाती। तो फाइनली मेरी यहाँ की सफाई हो चुकी है और इतनी सफाई के बाद में फिर मैं अब नीचे की सफाई करूँगी, जो कि मैं अब दूसरे दिन को करने वाली हूँ। अभी देखिए यहाँ पर ये तार हैं तो इसको मैंने जॉइंट कर दिया है क्योंकि प्लस माइनस के इसमें सोलर से आ रहे हैं तार, अगर ये एक दूसरे में लड़ गए ना तो पूरे सोलर ही उड़ जाएंगे मेरे। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं जो ध्यान रखनी होती हैं। पहले मैं इन चीज़ों को ध्यान बिल्कुल भी नहीं करती थी और इसी वजह से एक जो वो था ना मेरा बल्ब था वो ख़राब हो चुका है, मतलब पूरा उड़ ही गया था। तो यहाँ पर सफाई मैं पोछा लगा के कर ले रही हूँ। बैटरी को एक साइड लगाऊंगी और अवन रख के यहाँ पर फिर आपको दिखाऊंगी, क्योंकि कैमरा सेट करके सारी चीज़ें सेट करना दिखाना पॉसिबल नहीं था। तो यहाँ पर देखिए ये मेरा अवन भी यहाँ आ चुका है। अभी मुझे कभी लगाना होगा तो बोर्ड यहीं पे है, मैं लगा सकती हूँ। ये सिलेंडर है, सिलेंडर के नीचे मैंने ये डलिया रख ली है बास्केट, तो अभी बिल्कुल खाली है क्योंकि सब्जी वगैरह तो मैं लेके आई नहीं हूँ।
सारा सब कुछ यहाँ पर लगा दिया है, इसके ऊपर तख्ता रखी है मैंने, केटल वगैरह भी यहीं पे रख लिया है। डिब्बे वगैरह यहाँ आ चुके हैं, अभी जितने ज़रूरत के हैं उतने ही रखे हैं, बाकी बाद में सेट करूँगी। फ्राई पैन रखा है मेरा चाय बना के, क्योंकि चाय मैंने बना के पी ली है। चम्मच का स्टैंड यहाँ आ चुका है। ये देखिए पूरा सेटअप मेरा किचन का ऐसा हो चुका है। पर्दा वगैरह भी मैंने नहीं लगाया है और यहाँ पर्दा लगाऊंगी जब आपको मैं बाद में दिखाऊंगी। और ये पूरा मेरा स्टैंड हो चुका है फाइनली तैयार। ये देखिए ऊपर से आप देख सकते हैं यहाँ की सफाई हो गई और सच में इतना थक गई हूँ। नीचे से फ़िल्टर वगैरह भी साफ़ हो चुका है। यहाँ के पर्दे वगैरह हटा के मैंने धुलने डाल दिए हैं। धुलने के बाद में इसको लगाऊंगी और डेकोरेशन करने वाली हूँ मैं बाद में। तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। यहाँ तक का वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। इतनी सारी बकबक से अगर आप बोर हो गए हो वो भी आप कमेंट में बता देना। ये है मेरा छोटा सा स्टोर रूम, इसकी सफाई भी मुझे करनी है तो इसकी करूँगी मैं बाद में। मिलती हूँ आप।